सफलताओं के पीछे भी बहुत सारी असफलताओं का हाथ होता है। भारत के सबसे सफल यूट्यूबरों में से एक carryminati को भारत में रोस्टिंग कल्चर लाने के लिए जाना जाता है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि भारत में इस तरह के कंटेंट पर पहले शायद ही किसी ने काम किया होगा। हालाँकि ऐसा भी नहीं है कि carryminati ने पहली बार कुछ ट्राई किया हो और वे सफल हो गए हो। उन्हें अपनी सफलता के पीछे बहुत सारी असफलताओं का सामना करना पड़ा और उन्हीं के बारे में आप इस वीडियो में आगे जानेंगे। carryminati अपनी टिकटॉक वर्सेस यूट्यूब वीडियो के लिए बहुत चर्चित हुए थे, क्योंकि इस वीडियो ने न जाने कितने ही वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। तो चलिए जानते हैं 21 साल की उम्र में कई सारी बुलंदियों को छूने वाले carryminati यानी कि अजय नागर की पूरी कहानी, कि कैसे इन्होंने एक सफल youtuber बनने के लिए अपने पूरे करियर तक को दांव पे लगा दिया था। तो दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत होती है 12 जून 1999 में, जब अजय का जन्म हरियाणा के फरीदाबाद ज़िले में हुआ था। उनके घर में उनके अलावा उनके मम्मी पापा, उनका एक बड़ा भाई भी है। और अगर बात करें अजय की शुरुआती पढ़ाई लिखाई के बारे में, तो उन्होंने अपनी पढ़ाई दिल्ली पब्लिक स्कूल से पूरी की है। हालाँकि पढ़ाई लिखाई में उनका बिल्कुल भी मन नहीं लगता था और उन्होंने 10 साल की उम्र में ही यूट्यूब पर अपना चैनल बना लिया था और अपने इसी चैनल पर वे अलग अलग तरह के वीडियोस को अपलोड किया करते थे। जैसे वो कभी अपने चैनल पर फुटबॉल ट्रिक्स बताते, कभी वीडियो गेम्स की रिकॉर्डिंग करके अपने चैनल पर अपलोड करते। हालाँकि stealth fearz नाम के इस यूट्यूब चैनल पर उन्हें अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था और उनके किसी भी वीडियो पर उस समय 500 से ज़्यादा व्यूज़ नहीं आए थे, क्योंकि ऐसे कई ट्यूटोरियल यूट्यूब पे पहले से ही मौजूद थे और उम्र में काफ़ी कम होने के वजह से भी लोग उन्हें अच्छा रिस्पॉन्स नहीं देते थे। लेकिन अजय ने तो इतनी सी उम्र में ही ठान लिया था कि उन्हें यूट्यूब पे ही कुछ बड़ा करना है। इसलिए यूट्यूब पे एक बार असफल होने के बाद उन्होंने पंद्रह साल की उम्र में एक दूसरा चैनल खोला, जिसका नाम उन्होंने adicted A1 रखा। और यहाँ पर भी वह गेमिंग करते थे, लेकिन उन्होंने साथ ही साथ फनी कमेंट्री करना भी शुरू कर दी, जैसे कि वह सनी धवल और ऋतिक रोशन जैसे कई फिल्म स्टार की मिमिक्री भी करते थे। हालाँकि काफ़ी मेहनत करने के बाद carry ने दो साल में 150 वीडियो अपलोड कर उन्हें बाद में समझ में आया कि लोग उनके गेमिंग वीडियो देखने के लिए कम और उनकी फ़नी कमेंट्री सुनने के लिए ज़्यादा आया करते थे।
लेकिन
और carryminati ने अपने चैनल का नाम बदलकर carry डेल कर दिया और वे अपने इस चैनल पर अब गेम प्ले के साथ दूसरों की रोस्टिंग भी किया करते थे।
कि लोग carryminati के गेम प्ले को देखने के लिए कम, बल्कि उनकी फनी कमेंट्री सुनने के लिए ज़्यादा आया करते थे। और इसी वजह से अजय ने अपने।
शायद उन्होंने यह आइडिया विदेश में पहले से चल रहे कंटेंट से लिया था, लेकिन भारत में यह एकदम नया था।
और इसी वजह।
से लोग carry को पसंद भी कर रहे थे।
हालांकि इनके चैनल को सबसे ज़्यादा लोकप्रियता तब मिली जब उन्होंने उस समय काफ़ी तेज़ी से पॉपुलर हो रहे भुवन बाम पर एक रोस्टिंग वीडियो बना डाला। दरअसल बीवी की वाइन्स आज तो फेमस है ही, लेकिन उस समय भी उनकी लोकप्रियता बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी। और जब उन्होंने उनकी रोस्टिंग की तो उनके चैनल पर काफ़ी तेज़ी से व्यूज़ और सब्सक्राइबर आ गए। और इसी टाइम उन्होंने अपने चैनल का नाम carry रॉयल से बदलकर carryminati रख दिया। और आगे चलकर जब carryminati थोड़े और फेमस हो गए तो उन्होंने फेस कैम्प के साथ रोस्टिंग करना शुरू कर दिया। वो अपने अलग अलग एक्सप्रेशन से लोगों को हंसाने का काम भी करते थे। इस बीच वे अपनी पढ़ाई तो मानो भूल ही गए थे, इसलिए उन्होंने एग्ज़ाम से ठीक पहले अपने स्कूल छोड़ दिया और ओपन स्कूल से अपनी पढ़ाई जारी रखी। अजय के इस पैशन में उनके मम्मी पापा ने उनका पूरा साथ दिया, इसलिए शायद carryminati आज इस मुकाम पर। पर वो कहते हैं ना, सफलता पाने के लिए कांटों के रास्ते से गुजरना पड़ता है। अब carry के चैनल पर कॉपीराइट स्ट्राइक आनी शुरू हो गई थी।
दस अगस्त 2016 को तो carryminati के चैनल पर तीन स्ट्राइक इकट्ठी आ गई थी।
और यूट्यूब के नियम के अनुसार तीन स्ट्राइक पर चैनल डिलीट हो जाता है, लेकिन फैंस के प्यार और carry के जुगाड़ से carry का चैनल टर्मिनेट होने से बच गया।
पर इसके बाद उन्हें स्ट्राइक आई बाबा साइकिल की तरफ से।
क्योंकि उन्होंने बाबा साइकिल के सॉन्ग को भी roast किया था और उन्हें अदर क्रिएटर्स के बहुत हेट भी मिलने लग गए थे। यानी अपने यूट्यूब के करियर में काफ़ी कुछ झेला है इन्होंने। और इन्होंने आज तक जिन भी लोगों की रोस्टिंग की है वो इनके रोस्टिंग के वजह से खुद भी सेलिब्रिटी बन गए हैं।
उनमें से ढिंचैक पूजा, ओम प्रकाश मिश्रा और दीपक कलाल जैसे न जाने कितने ही लोगों को carry ने सेलिब्रिटी बना दिया है।
अब बात करते हैं फन Facts about carry. जैसे भुवन बाम अपने कैरेक्टर के लिए फेमस है, वैसे ही carry के भी दो तीन कैरेक्टर है।
उनमें से एक कैरेक्टर का नाम है ताऊ और एक का नाम है मुंडल।
और उनको आपने अपनी वीडियो में मोहित को भी आवाज़ लगाते हुए देखा होगा। उनकी वीडियो में मोहित वे बताते हैं कि वो सभी ऑडियंस को मोहित मानते हैं, जिसके साथ वे अपनी सारी बातें शेयर कर सके।
क्या था जिसे
ऑफिशियली
वैसे इनके चैनल को और तीन लोग मैनेज करते हैं, जिसमें उनके बिजनेस मैनेजिंग का काम उनके दोस्त अनिरुद्ध संभालते हैं और सोशल मीडिया का काम उनके दोस्त अमन संभालते हैं।
और लक्ष्य उनके शूट की लोकेशन को देखते हैं। और एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया वे बहुत इंट्रोवर्ट टाइप के इंसान हैं।
अगर उन्हें कोई गेम खेलना होता है तो वो गेम उन्हें खेलना आता हो या ना आता हो, वो उसे तब तक खेलते रहते हैं जब तक वो गेम को वह अच्छी तरह से सीख ना जाए।
इस स्टोरी से हमें एक सीख तो मिलती है कि हमें कुछ करने का मौका मिला है तो हमें उस टाइम को गंवाना नहीं चाहिए, बल्कि उस काम पे फोकस करना चाहिए और उस काम में अपना वन हंड्रेड परसेंट दे देना चाहिए।
पिछले पाँच सालों में उन्होंने अपने चैनल का कॉन्सेप्ट पूरी तरह से बदल दिया है और उन्होंने पुलवामा अटैक में एक लाख अट्ठावन हज़ार पाँच सौ रुपये दान किए थे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिएगा और कमेंट में बताना ज़रूर आपको ये स्टोरी कैसी लगी।